पश्मंगाल के नंदिग्राम में 25 माई को वोटिंग है लेकिन उससे ठीक पहले बवाल हो रहा है 22 माई को बिजेपी टीमसी कारकरताओं के बीच जड़प होई और इस जड़प में 5-7 लोग घायल होई इन्हें एस्पताल में भर्ती खरवाया गया जहां बीजेपी के एक महिला कारकरता की मौत हो गई और उसके बाद उगुसाए बीजेपी कारकरताओं ने आज नंदिग्राम बंद बुलाया प्रदर्शन किया बिगरते महौल को देखते वे इलाखे में केंद्रिय सुरक्षा बलो की तैनाती कर दी गई है मामले को लेकर बीजेपी टीमसी में आरोग प्रतारोग का दौर भी जारी है और इसी पर आज करेंगे चर्चा हमारे साथ कुछ खास मैमान मौझूद है मादवी अगरवाल जी प्रवक्ता भारती जिनता पाठी से प्रेंका पासवान जी प्रवक्ता कॉंग्रोस से है लेकिन उसके निवो निवन नहीं बनता क्यों कि वाठी बारती आप सारण की बात करें मुझे नहीं पता चाहिए आपको जिला पता है की नहीं पता है च्छपरा का मामला था दो दिन इंटरनेट बंद था एक तरफ राजी उप्रता बोली है दूसरी तरफ रोणी आचा रहे हैं सारी तस्वीर सारी ख़वर ने दिखाई थी फिर से मैं सवाल पूछ रहा हूं आखिर ऐसा कारण क्या है कि ट्यम्सी में किसी फेस्ट में कारण कुछ ना कुछ तो कोगा उसके लिए जाच होगी जाच के एक पहले क्यों होता है उसके बास सब्सक्रांथ क्यों हो जाता है तो ये कारण सिर्फ और सिर्फ एक तरीके से पश्रम बंगाल में पॉलराइज करने के चक्कर में, हिंदू-मुसल्मान करने के चक्कर में ये सारे कांड होते रहते हैं और ये भारती जन्ता पार्टी लगातार इसको फोकस करती है, क्योंकि और इनके पास कोई मुद्दा नहीं गाए गया, मुद्दा विहीन भारती जन्ता पार्टी है, हार का डर है, यहीं वज़े से कहीं न कहीं, किसी तरीके आपने देखा होगा, संदेश-काली के बारे में उसको जहें मुद्दे को उठाए गया, लेकिन प्रजर रवन्ना के बारे में देखियेंगा, वह उसमें प्रधार मन्ती बाक्तर देते हैं, इतना वागा कांड हो गया, लेकिन वहां पे आठ दिन की अंदर प्रधार मन्ती तीन तरा अगर आप एक्शन लेते टाइम से तो आपने के लिए, आपने के लिए चेक्रवरती लिए, हमने नहीं दिया, महिलाओ ने बाकरदा आरोप लगाया था, उनको पैसा मोबाईल और जमीन देरे की बार गीति शुवेंदो दिकारी जिने, उसके बार उनको चीज मिला नहीं, तो उन्हें आपना के लिए तीसरी महि आरोप लगानी का क्या है, कुछ भी बोल सकते हैं, मुझ से तुक होता है इस बाता, कि हर व्यत्ती के एक नयतिक जिम्मेदारी होती है, मैं बता दू कि भाजपा जब यहां पर बहुत जादा प्रतक्षी रूप से नहीं थी, तब यहां पर इतिहाफ रहा है पश्य मंगाल में राजनेतिक हिंसा का, सीपेम काल से ही राजनेतिक हिंसा जिस सरी किसे चलती आरी है, उसको अड़ावा दिया है, और इसको यह जो नीती है, इसको आगे लेकर जारी है, मुझे लगता है कि एक मुख्य मंत्री जो महिला है, तो उनके अंदर में समेधना जादा होनी चाह है, ना की खत्मे करने के वज़ा, इन्हों ने तो इसको और पराकाश्चा तक पहुचा दिया, आज यह सिती है, कि जो आगड़े आते हैं, उसको भी हम यह कहने सकते हैं, कि जो आगड़े बता जाने कितनी हत्याएं हुई है, वो भी पूरी तरी सर्कार करती है, और यह जो आयोग की हुई? कि तेमसी के आने के बाद यह जाता है, लोगों को प्रत्यासियों को अपना घर छोड़कर बाहर जाकर सुरर लेनी पड़ी, तो यह अवस्ता है पश्चिम बंगाल की और यह राजनेतिक हिंसा, रुकने की जागड़े बता, कि कब ऐसा मौका आखरी बार याद आता कि लात बार जो चुनाव है विजद इंसा के तक्षिम बंगाल में हुआ, मैं आपके सामें कुछ तथे रखमा चाहता, आप देखिए कि माँ माटी मानुष की बात कर दे वाली ममता जीवी, जिन्होंने की सिंगूर में अपने आपको बिलकुँ जोंक दिया था, और वो तक् अपने खंद माओ का बात कर दो हुआ, माती लगातार बंगरदेशी रोहिंदियां के द्वारा कब्जा हो रही है, उसके आप मानुष, आप देखिए ना, ना राम नौमी के लिए आप वहां पे करक्रम करक्ते हैं, जुर्दार स्मीटे से करक्रम नहीं करक्ते हैं, हनुन करक्ते हैं, वहां केवल और केवल रही हैं को बंगरदेशी से बुला बुला कर बारत के लिए जलवाई जा रही है, एक बात आप मैं कहने चाका हूँआ, आज हमारे साथ लोग नहीं गायल हुए है, यह सदकारी हांगरा है, और आप रहां पर हम से कर, हमारे 25 से ज़गा कर हैं, कुछ कार करता ह is, कुछ परोड़ पानिल हैं, और आप मैं गायल हुए है, कुछ कर करता ह हैं, युछ कर करता हो, घृवान पानिल नहीं पहुचे है. और साथ में जो मैनी दह आज हैं आज Cart. यह सभाई करना जाता हूँ हूँ धिनों मने ममसर्दी यह जो आतें को आण प्रकार्टी बाते कर रहे ते मैं से पूछना चाहता हूं कि आप कहा रहे हैं कि यह तो भीवेशन का विशे है अरे भाईया जब मुहरण निकलता है चाल आप लोग पुरिसमार लगा देखे हो राम भी निकलेगी उसके लिए आप रोख दोगे अमान देमोप्सर वोगा उस को अप रोख दोगे और जो पच्छर वादी हो रही है जो हमने से पाजपा कारे करता हूं पे चाहिए प्रेंका पासवान जी आपकारू करेंगे लेकिन चक्वरती जी आरूपो को सुना आपने की टीमसी के कार्टाओं की तरफ से योजना बद तरीखे से इस तरह की घटा की जाती है मैं दोनों भारती जन्ता पाड़िक के प्रवक्ताओं को बताना चाहता हूं यह जो हम तो बता रहे थे कि अगर पंचास चुनाओं में जहें माईनाओं को उठा लिया जाता है उनको लमंगन करने नहीं जाता है लगता है सूरत भूल गये आप लोग तो पंचा अपनी बातर रकिया है सूरत बोल यह बोल ते चंडी कामरा में भारती जन्ता पाटे को जिता हाँ टिखाएगा अरे बारी बारी बोलेंगे संजा जी जवाब देजी मैं तेजी एक बार सुन लेते हैं संजा जी बात रखे अर्वाचा पदेखे दज़ज विधाद के देहें बाकादने इन वो शुन लिए जाते हैं तब इन लोग अधियार नहीं आता है उसमें ही सब पूरा सब विधान इनको सब सही लगता है लेकिन इनको केवल दिखता है केवल और केवल बंगाल लेकिन अभी उत्तरप्रदेश के पिछले साल जो चुना हुआ था बाकादा जिनके प्रत्याजी थे उनके घर के सामने सड़क तक को दिया गया था लेकिन अब आप लोग अलाइंस में तो ऐसी घर्टाओं पर स्टेंड बढला है अलाइंस में आ जाने की वज़े से या वही मुखरता है को उसके लिए बंगाल कि प्रियंका जी आप सुन पार ही हमें प्रियंका जी तक आवाज नहीं पहुच रही है एक बार फिर से हम अरी करने की कोशिश करेंगे लेकिन सवाल मादवी जी ये भी है कि आखर क्या आयोक की जमदारी नहीं अगर इस तरह की घटना होती है ठीके जी प्रियंका जी बोलिए बात पूरी करेंगे जी देखिए जो भी घटना हुई यहां पर बंगल में हुई बाकी बहुत दुखद है और इस घटना की जाच होनी चाहिए लेकिन फिर भी ये अगर आप देखें कि मड़ी पूर साल भर से वहां जल रहा है महिलाओ के कर इजजत की बात है अभी एक बीजेपी के कोई नेता बोल रहा है कि जिस सरकार में महिलाओ की इजजत नहीं हो सरकार को छोड़ देना चाहिए मड़ी पूर एक साल से जल रहा है और कितने एंसी आर्बी के रिपोर्ट देख नीचे कि कितनी जादा महिलाओ के साथ अत्यचार की घटना बढ़ गई है प्रज्वला रेवन्ना देश छोड़ के भाग गया है जो दो अतार महिलाओ का रेपिस्ट है आप ये बीजेपी सरकार इन सब चीजों पर क्यों नहीं बोलती मुझे ये बताईए केंदर में बैठी हुली है सारी जाच एजेंसिया हुए है मैं मैं आँगा मैं सुझी बाग जाता है प्रज्वला रेवन्ना भाग जाता है मड़ीपूर जल रहा है लेकिन कोई बोलने वाला नहीं है ठीक है ये दुखत घटना है जो बीजेपी के साथ घटना हुई बंगाल में तो वेपक्ष बैब भी है बीजेपी भी है और बंगाल में सत्ता टीमसी के पास है अगर वेपक्ष वाला फैक्टर है तो बंगाल में तो परिस्तित्य अलग हो जाती प्रियंका जी देखे यहां महिलाओगी मैं बात कर रही हूँ अगड़बंदन में हो नहीं हो नहीं मैं पूरी हिंसा की बात कर रहा हूँ एलेक्षन फेज में जो भी बंगाल में चुनाओ दर चुनाओ हिंसा देखी गई है आखिर उसका कारण क्या है देखे हिंसा अगर एलेक्षन नहीं हुई है मैं बोलो इसकी जाच होनी चाहिए और निस्पक जाच होनी चाहिए लेकिन फिर भी वहां महिला महिला सुरक्षा की बात है कि जहां पर महिला एक सुरक्षित अगर नहीं है तो मड़ीपूर में एक बार भी नहीं गया मादवीजी जबाद दीजे मड़ीपूर का मुद्दा, रिवन्ना का मुद्दा, अगर महिला सुरक्षा की बात हो, अलब ये पूरा एलेक्शन प्रॉस्स को लेकर सवाल लेकिन इसका एक परस्पेक्टियूरी भी ठीक, प्रियंकर्डी अब सुनिए आयूस जी, बड़े अफसोस की बात है कि उस पार्टी की कारिकरता है जिसमें बोला जाता है कि लड़की हूँ लड़ सकती हूँ, लेकिन कहां लड़ सकती हूँ, केवल उन राज्यों में लड़ सकती हूँ, जहां उनकी सरकार नहीं हो, उनकी सरकार के साज है, वहाँ पर बार बार लगातार चलता रहा तब आप लोगों को नहीं याद आती थी, तब तो मनमोहन जी कान में तेरे डालकर बैठ जाते थे और बार बार जो है वहाँ पर संविधान जो है लागू करने की कोशिश करते थे भई बार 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 बो चेंज कर दिया जाएगा लेकिन अगर अभय डालकर तो टरूंचा घ्रक अट ऑ़मागर सब्सक्राइब इस Dobar तो कौकर नगे की अगर जो है लेकिन आप लोगों आप लोगों को नीघिज़ आप लुग कैन्सिते आफ लिकांए ज़स,ser जाँए खीना विजान मार भू सक्सर आप लेड़ते, इसब गाट कि ना लेकिन चखरवर्टी ऑखिर सब्सक्राम करने इस और अगर वीवेचना की बात है तो अब तक विवेचनाओं का नतीजा कहां तक पहुँचा हर इलक्षन की बात करें विदान सभा इलक्षन पंचायत इलक्षन हमने देखा और अब लोगसभा में भी एई स्थितिय है पहली बात तो आपको पता होगा कि मुख्यमंति के पाई इतना अधिकार भी नहीं है वो सवाल मैंने पूछा भी जीपी सीवी पूछा लेकिन कई एलक्षन से इसे जहां पर अधिकार राज सरकार के पास होता है अधिकार पंचायत चुनाओ ऐसा नहीं कि एक चुनाओ में हुगा ने ने मैं बिल्कुल सही बावता रहे हैं लेकिन ये मुद्धो को किस तरही के से करन मैंने सिर्फ संदेश खाली का जिक्र किया लोग महीं करते हैं मैंने जिक्र किया कि वहां पे जो वह नहीं उसको प्रजेक्ट करके उसको आगे बढ़ाया गया ये तो जाच होगी और प्रजेक्ट करेगा कि क्या हुआ क्या नहीं हुआ इस पर हम निशकर पर चुछाए अब मैं आता हूँ मैं जब प्रजेल रुमना की बात करते हैं तो प्रजेल रुमना देख हुई एक दिन में इतने सारे रेव नहीं की होंगे इस पर सवाल हो गया है इस पर जवाब हो गया है वापस मुद्ध पर आते हैं मेरा जो सवाल था आकिर ऐसा ट्रेंड क्यों है बंगाल की सियासत में ये जो लाल रंग है वो फूम का रंग लाल क्यों है सियासत में वहाँ पर आता हूँ मैं उसे बात करता हूँ मैं सिर्जल रमना पर एक बात और कहा देना चाहता हूँ ये एक बहुत बड़ा प्रस्ता है ये महुआ मुट्रा से आपने पूछा था जब दुबाई गई थी मिना बताए तो ये अलग बुता हो जाएगा इसे लिमन नहीं जा रहा था है मेलत कप सब्सक्राइब ये मैं लग की बारी से भारी बारी से बोलेंगे वें पूली तो मजबूरिया रही होगी, ऐसे ही कोई पेवाभा में होता. या बेटर प्येंट का पातवान जी, जोड़ शब्द, अच्छों से छोड़ो, जोड़ शब्द इंके खुबने के खार करता हो, निचल जरूप से हक्ते आती गही. इनो जशब्द इंके खुबने कुण जाए, ये जोड़ शब्रों के नरंना उड़ा करता हो, अच्छों को बनावर शब्कर शब्रों को बंगर शब्रों मेरी सवाल का जवाब. अरे इस चिलाने के जिलत देए पहले तो यही बता दो भई बिश्बुशन सारा सिंसे ऐसी कौन सी डेल की आपकी पार्टी को उनके जलके को ठीकर देना पड़ा आप क्या वही बात हो ददबा था ददबा है ददबा है आप लोगो कौन सी मजबूरी है इस लोगी कौन सी मज उसकार की सरकार के पास नहीं है वी जेपी पुरा भारत नहीं मैतल साभी कहा जारा है कि शक्तिया राज की सरकार के पास नहीं आयो के पास है इस लिए जब जो और यह और यह तो एक फैक्ट है कि कॉंग्रस के कारकरता भी मारे गए हैं अधीर रंजन चौधरी ने प्रेंका जी सवाल तो सुन लिए प्रेंका जी सवाल तो सुनिए अधीर रंजन चौधरी ने इस बात को लेकर ममता सरकार पर आरूप लगाया था निशाना साधा था जब कॉंग्रस के कारकरताओं के साथ ट्यम्सी की सरकार में हिंसा हुई थी क्या सिर्फ आप लोग अलाइंस में इस सवजे से स्टेंड बदल चुका है यहां पे मडंपूर में मड़ी पूर एक साल से जल रहा है वहां जाकर इसके लिए क्रेस कान्फर्स में होती है वह अपने पूचा बीजेपी से मैंने वह सवा गर पर्लिखण की बात कर रही है कस लोगसWorld की बदता एक पत्रकार की प्रपधिर किन लगण चोन कर रही है। कहा हुए बताई तो जगह तो बताई आप खबर पढ़ की आई तो बताई कहा हुए है कहा अत्या हुई जॉण पुर का मामला था उसमें आरोपी जमीरुद्दीन को मॉंबई से गिरफ़तार कर लिया गया था प्रयाइक कई लगों के작 में cent मैं overall चुनावी हिंसा में बात कर रहा हूं जिसकी महिलाएं भी शिकार है पुरुष भी शिकार है विपक्षी भी शिकार है और जैसा चक्रवरती ने का कि हमारी पार्टी भी उसकी भूगगी मैं बोली जैसा मादीजी की बाद जाओं। बोली है यह भी शिकार है तो रहा है तो चाहिए कि पुछिए चाहिए करते हैं कि दो है पर राजनीती की वज़े से उनसा हो रही है या हिंसा के बाद राजनीती हो रही है देखे ये बहुत शन की बात है कि बारवार ये दूसरे बीजेपी के कंदे पर रखे बंदुख चलाने की कोशिच कर रहे हैं किस तरीके से हिंसा गटना है वाँ पर लगाता गटी रहती है एक महिला और मनिपूर को पकड़ के बैठ गए है जबकि इनके पार्टी के खुद ही जो विपक्ष के लीडर और इनके जो अध्यक्ष है वो बोल्ड रहे है इसका विरोध कर रहे हैं लेकिन अपनी पार्टी ल लगाता त्यम्सी के राज में इसको बढ़ाया जा रहा है हिंदू मुस्लिम की राजिती करने वाली अगर कोई है पूरे देशवर में सबसे आदा तो कॉंग्रेस पार्टी है और उनकी अलाइंस जो सपोर्टी पार्टी जी और यह नंदी ग्राम तो जगर रही है जहां मम आपकी सरकार पर या आपकी काड़र पर सवाल तो उठे गाई आप सता में तो यह तो फ्रेक्ट है बड़ी मजदार बड़ी मजदार बाद जो है अभी वीजेशी के परवक्ता ने बताया कि हिंदू मुसल्मान जो है हम लोग करते हैं औरे प्रधार मंतिक खुद करते हैं जिनके ज़्यादा बच्चे हैं उनको पैसा दे दिए जाएगा उनको भैस दे जाएगी उनको मंगा से तुछीन लेंगे अभी कल्क बोला है चोटी आरे सांध रो या या वीजेशी के परवक्ता को सांध करेंगे और राजितिक विश्यक विश्यक का शब आता ये और रा श्राइब निक्ता कर परवक्ता हो ये चाहिए और इसका असर पड़ेगा इलक्षन में मान रही है संचिप में धेखिए अ मेरा माना है कि जो चुनाओ जो होते हैं ये प्रक्रिया बहूत ही लोग्तांत्रिक देश में बहुती स्वतंत्र रूरुस होनी चाहिए और और इसको बढ़ावा देने के लिए जो यहां का प्रशासन है वो सपोर्ट करता है, सरकार सपोर्ट कर दी है प्रिंकादी क्या निश्पक्ष एलेक्शन प्रोसेस पर ऐसे इंसाओ का असर पड़ रहा है निश्पक्ष एलेक्शन प्रोसेस पर ऐसे इंसाओं का असर पड़ेगा बहुत संचीब निए डेफिनेटली यह असर पड़ेगा और इसकी जाच होनी चाहिए लेकिन मैं यह बोल रही हूँ इसके साथ ही साथ जो इसके पहले भी दस साल तक जो बेरुजगारी महंगाई और जो सिक्षा सारी चीजे महंगी हुई है जो महिलाओं के साथ अत्केचार हुआ है अब देखना यह होगा कि असर किसका जमीन पर क्या दखता है